आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो डियर स्टूडेंट, प्रश्न है हम लोगों के पास, ठोसों में दोषों के संबंध में सही कथन है, कौन सा कथन सही है ये हम लोगों को बताना है। तो देखिए, पहला जो दिया गया है कथन, फ्रैंकल दोष धनायन और ऋणायन के आकार में बहुत कम अंतर के कारण अधिक होता है। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखिए, फ्रैंकल दोष जो होता है, हम लोग लिखें फ्रैंकल दोष दोष धनायन तथा ऋणायन ऋणायन में जब आकार का या त्रिज्या का ज्यादा अंतर हो, ज्यादा अंतर हो तब अधिक होता है। ठीक है, तब अधिक होता है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि पहला जो हम लोगों के पास कथन है वो तो गलत हुआ। इसमें बोला गया है कम अंतर, जबकि होना क्या चाहिए, ज्यादा अंतर होना चाहिए। दूसरा जो बोला गया है, फ्रैंकल दोष एक विस्थापन दोष नहीं है, तो इसके लिए भी अब देखिए दूसरे कथन के बारे में हम लोग क्या कह सकते हैं, फ्रैंकल दोष जो होता है एक विस्थापन दोष का ही प्रकार है। फ्रैंकल दोष एक विस्थापन दोष का ही प्रकार है, विस्थापन दोष का ही प्रकार है। ठीक है, तो ये तो गलत हो गया है कि नहीं। फ्रैंकल दोष क्या है, विस्थापन दोष के अंदर आता है। ठीक है, अब तीसरा जो कथन है वो क्या बोला गया है, जालक में इलेक्ट्रॉन के फंसने से एफ केंद्र का निर्माण होता है। तो तीसरे कथन के लिए हम लोग तीसरा कथन देखिए, अगर मान लीजिए हम लोगों के पास जो ठोस है वो कुछ इस प्रकार से है, ये कैटायन और एनायन है, है ना, और जब एनायन अपना जगह छोड़कर भाग जाता है बाहर, ठोस से बाहर चला जाता है, तो उस समय वो अपने इलेक्ट्रॉन को अपने ही निश्चित स्थान पर छोड़कर चला जाता है, ठीक है, जिससे कि इलेक्ट्रॉन वहां पे रह जाता है, है ना। तो अगर ये धनायन है, ये ऋणायन है, ये धनायन है, ये ऋणायन है, ये धनायन है और ये ऋणायन है, ऐसे ही यहाँ पे ये धनायन है, ये ऋणायन है और ये धनायन है। अब मान लिया जाए कि ये वाला आपका एनायन जो है वो भाग रहा है, तो जब ये जाएगा तो अपने इलेक्ट्रॉन को यहां पर छोड़ के जाएगा, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, एफ केंद्र कहते हैं। और इसी केंद्र के वजह से ये केंद्र जो है किसके लिए जिम्मेदार होता है, तो ठोसों में रंग के लिए जिम्मेदार होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठोसों में रंग के लिए जिम्मेदार कौन है, तो एफ केंद्र जिम्मेदार है। इसका मतलब कि बिल्कुल ये तीसरा वाला जालक में इलेक्ट्रॉन के फंसने से क्या बनता है, एफ केंद्र बनता है, ठीक है। ये यानी कि तीसरा जो हम लोगों के पास कथन है वही सही उत्तर हुआ। चौथा जो हम लोगों के पास कथन दिया गया है, क्या बोला गया है, ठोसों के भौतिक गुणों पर शॉटकी दोष का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। नहीं, बिल्कुल ये गलत बात है। आप जब भी पढ़े होंगे आपको घनत्व के बारे में पता चला होगा। क्या होगा चौथे कथन के लिए, शॉटकी दोष में, है ना, क्या होता है, धनायन तथा ऋणायन के बाहर जाने के बाहर जाने के वजह से वजह से ठोस के द्रव्यमान में क्या होता है, कमी आ जाती है। ठोस के द्रव्यमान में कमी आ जाती है।
है ना। और हम लोगों को पता है घनत्व बराबर क्या होता है, तो द्रव्यमान बटा आयतन हम लोग करते हैं। अब जब द्रव्यमान कम होगा तो घनत्व भी कम हो जाएगा, है ना। अतः घनत्व भी कम हो जाता है, है ना। तो इसका मतलब कि शॉटकी दोष होने पर क्या हो जाता है, ठोसों के भौतिक गुणों में परिवर्तन होता है। और यहां पे क्या बोला गया कथन में, कोई प्रभाव नहीं पड़ता, मतलब ये भी भैया क्या बोल दिया गया, गलत बोल दिया गया, है ना। तो कौन सा उत्तर सही है, हम लोग कौन सा कथन सही बोलेंगे, उत्तर है हम लोगों का तीसरा कथन सही है। ठीक है, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।